20 x 40 का हाउस प्लाण 800 इसकर्फिर हाउस प्लाण इस आउटसाइड वाल 125 mm आउटसाइड वाल ओके इस फाइड पर्देशन वाल ओके इस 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 आप इस वाल को चेंज कर सकते आपको कुछ change करना है इस wall को तो आप change कर सकते ठीक है उसके बाद देखिए इसमें हमने रखा है 3 bedroom उसके साथ dining, drawing, kitchen सब कुछ रखा है at us toilet भी रखा है अगर आपको कुछ भी add करना है कुछ भी modification करना है तो आप इस drawing को modification कर सकते ऐसा कोई बात नहीं है कि यही final drawing है और एक बात इस drawing में अगर आपको window का जो position है उसको अगर आपको change करना है window अगर नहीं रखना है तो आप वो भी कर सकते है कोई problem नहीं होगा तो उसके बाद देखिए यह जो plan है इस plan को हमने 3 bedroom का plan के ois यहाँ पर set किया है तो आपको अगर इस plan को टू बेडरूम करना है तो आप कर सकते हैं यहाँ पर एक bedroom को आप आउट करके यहाँ पर जो है एक अलग सा घर भी living room भी यहाँ पर add कर सकते ठीक है ऐसे देखिए हम यहाँ पर जो window का part करने के बाद यहाँ पर जो door का part है यहाँ पर हमने add कर दिया है देखी दोर तो डोर आट करने के बाद हम क्या करेंगे एसे इहाँ पर एसे दोर आएगा और यहाँ पर जो आएगा गेट ऊके तो उसके बाद हम जाएंगी इसके detail drawing पर, गोड़ए detail drawing पर, तो यहाँ पर आएगा mein जो है इसका देखिए यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर दो gate पर आएगा, जो gate से आप भर के अंदर जै सकते हैं, यहाँ पर एक gate, ओके यहाँ पर इधर से app start हो जएगा, ओके यहाँ पर window आएगा और इसमें देखिए जो starting में यहाँ पर आपका जो column का position ओभी हम यहाँ पर दिखाते हैं तो column देखिए पहले जो column है ऐसे हम यहाँ पर column यहाँ पर ऐसे करके हम column पहले पोवाइट करेंगे उसके बाद हम जाएंगे इसका detail पर तो एखे एह पर इसे कोलम आएगा एपका जो बिल्डिंग है उसके सब सब इहाँ पर भी कोलम पोबैट कर दिजिए इहाँ पर जो है इधर जंसन पर कोलम कोवाट कीजिए ठीक है और तर एक बात column आपको अगर लगता है जादा है तो आप उसको column यहाँ पर change कर सकते है column को position आप change कर सकते क्योंकि एपको उपर depend करेगा आपको अगर लगता है column नहीं दिने से building आच्छा होगा तो आप column out करके building कर सकते हैं वोल्म नहीं है ठीक है यह सब कुछ आपके उपर है जो कॉलम आएगा कुछ कॉलम में कॉलम होगा कुछ कॉलम फाउंडेशन या ट्वाले जो टाइम है उसके उपर से यहाँ पर आएगा यहाँ पर जो है फर्स्ट लॉबी लॉबी से आप स्टार्ट करेंगे इधर से आप लोबी का जो distance से 6 feet 8 inch और इधर का जो distance से 4 feet ओके 4 feet से आप जाएंगे उसके बाद इधर आएगा drawing area तो इधर से आप क्या करेंगे drawing area में 8 feet 9 inch का gap रहेगा इधर और इधर आएगा 9 feet 7 inch का gap इसके बाद इधर open है यहाँ पर door यहाँ पर आएगा dining area ओके dining area इधर से आप हो जाएगे start तो इधर आएगा 3 feet wide okay 6 feet 3 inch इधर जागा रहेगा इधर door इधर open भी रख सकते हैं आप open kitchen ओके kitchen तो kitchen एधर 7 feet और इधर 7 feet okay 7 feet by 7 feet का kitchen रहेगा इधर उसके बाद आप क्या कर सकते हैं इधर जो जागा है देखिए इधर रहेगा 7 feet 11 inch 7 feet 11 inch ओके total area तो उसके बाद इधर एक open area रहेगा open space और यहाँ पर door यहाँ पर रहेगा toilet ओके इधर रहेगा bath और लैट्रिन बाद प्लस लैट इसको भी आप common कर सकते हैं दोनों को ही common कर सकते हैं यहाँ पर एक bedroom यहाँ पर balcony यहाँ यहाँ पर गो जाप ओर 6 feet 3 feet 6 inch यहाँ आप तन puis TEN 6-inch okay with our path that 6 feet 2-inch the 4 feet 11-inch okay with the toilet 5 feet and with that 4 feet okay with that door that door you have a raga or a second bedroom lecture this the distance I got 9 feet 2-inch with her area 12 feet whether we are a 12 feet either the key a bed here a prepared room are there a guy 9 feet 2-inch okay us can't happen to be a plan go did details complete करने के बाद हम इसका जो कॉलम का है कॉलम है इहाँ पार देखिए details column the since into 12-inch का कॉलम्न हैगा तो यहार 20 feet इस direction में और इस direction में 40 feet आएगा ठीके टोटल आएगा 20 into 40 is equal to 800 square feet का house plan okay इबाद 3 भी इसका house plan इसका 3 room रहेगा तो first room 1 2 and 3 ठीके जब उसके बाद इसका जो देखिए column तो होगा यह बपर outside wall outside जो वाल है इसका 5 inch वाल है और inside में देखिए यह जो वाल है 5 inch वाल outside inside में दोनों side में 5 inch का वाल हम यहाँ पर provide किया है तो इस building का total cost कितना हैगा देखिए यह पर हम लिखे देंगे तो 20 feet into 40 feet is equal to 800 square feet में आपको 3 bedroom का plan मिल दा है 3 bedroom आप एक bedroom का कम करके भी कम कर सकते हैं इसका total cost आएगा cost जो आएगा total 800 में 12 to 14 lakh ओके यहाँ पर cost आएगा ठीके और उसके बाद इसका जो देखिए door यहाँ पर 3 feet आएगा इधर भी 3 feet का door आएगा 2 feet 6 inch आएगा इधर इधर भी आएगा 3 feet का door इधर आएगा 3 feet okay इधर आएगा landing stair का position है और इधर जो door आएगा इधर 3 feet door और इधर जो balcony है main gate जो आएगा इधर 4 feet 6 inch वाइट आएगा okay इधर जो है 4 feet तो ऐसे करके आप इस plan को details कर सकते है ठीक है तो यह तसका plan पर अच्छत लाइक कर देना हम यही पर end करते plan को